हम जस भी situation में हैं। जो भी हमारी condition है। करोडों लोग ऐसे हैं इस दुनिया में। जिनके लिए वो एक सपना है। मैं आपकी बात कर रहू है। अपनी नहीं कर रहा। आपकी situation में, आज आप जहां भी हो, करोडों लोग ऐसे हैं, जो सपना देखते हैं, आपकी ऐसी जिन्दगी जीनेगा, और आप उस जिन्दगी जी रहे हैं, उनकी ड्रीम लाइफ आप जी रहे हैं, उनकी ड्रीम लाइफ आप जी रहे हैं, सूज करके देखो, I'm telling you honestly, ऐसे बहुत सारे लोग इस दुनिया में गाउं में जाओ, इंडिया आपके जिन्दगी में से लोग खाना खा रहे हैं, अरे वो भी जो इन्सान ही है हमारे ऐसे यार, कौन है वो, वो कभी नहीं सोचेंगे कि मेरको संधीब महिष्वरी बनना है, बट अगर वो कभी आपके ऐसी जिन्दगी उनको मिल जाए, आप तो संसेस्टिल हो, आप तो स कजाता है त्यां कुछ बनना चाहता है, तो उसको ढू जा करके यह बोलना, कि तू यह नहीं कर संदा, इसकी हिम्मत को तोड़ना, उसकी उमीद को तोड़ना एक बहुत बड़ बड़ा पाप है, क्योंकि कई बार कुछ लोगों के पास में, सिर्फ यह कुप यह उमीद हो तोड़ते और आप चुप-चाप खड़े उसको देखते रहो कुछ भी ना कहो कुछ भी ना करो यह उससे भी बड़ा पाफ है जब हम चोटे थे मतलब के बच्पन के टाइम में अगर हम कोई स्पोर्स खेल रहे होते थे या कोई चीज अच्छी हो जाती थी हमारी लाइफ में चोटी से छोटी ना कोई बड़ी चीज का एग्जाम्पल देता हूं फिर चोटी सी चीज का कि सबोस हम कोई फुटबॉल का म में इसे आप खेलते थे फुटबॉल तो आप फुटबॉल खेल रहे हो और सामने चार प्लियर्स खड़े हैं और उदर गोल कीपर भी है अब किसी तरीके से सबसे बच्टे हुए यहां से वहां से निकल के और आपने गोल कर दिया तो आप क्या करते थे उसके बाद में हैं और खुशिया मना रहे हैं इस सेलिबरेट कर रहे हैं खुल करके यह तो गया बड़ी सी बड़ी चीज चोटी से चोटी चीज कि घर में आप बैठे हो अपने दोस्तों के साथ में खेल रहे हो और आपके दोस्ती दिकर उतर गई पांच मिनिट तक घस्ते रहते थे बड़ों को समझ नहीं आती थी यह वाते वह अगर रहे हैं क्या पागल है क्या कर रहे हैं अगर किसी तरीके से यहां पर बैठे हों जितने भी लोग हैं करो एक भा को इक हाईपोथेटी कर सिच्व सिचुएशन आपकी अंदर से डर निकल जाए फैलियर का डर निकल जाए कामेअब नहींगा तो कोई रोक सकते आपको कामेअ होने का psychology a Cricketer है उसके अंदर से डर निकल जाए आउट होने का उसको ग्याउट कर सकता है एक डांसर है, उसके अंदर से डर निकल जाए हारने का, उसको भी हरा सकता है और वो कौन हो सकता है, सिरतेगी बच्चा, और वो बच्चा हम सब के अंदर जिन्दा है करना है तो क्या करना है, अपने उस डर से परे निकलना है उस दर की दिवार के परे निकलना निए, उसको तोड़ना नहीं है, या हमारी आज की जो situation है उसको किसी और situation से compare करते हैं या अपने हाप को अपने हाप से ही compare करते हैं यह तीन वजाए हैं इसके अलावा कोई चौथी वजा नहीं अगर इन तीन वजाओं को हम स्नमझ जाएं मेरी दादी मुझे काहनी सुना थिती एक अच्छी लगती थी कि मैं रोज सुनता था वर रोज रोता था दादी काहनी ती एक ऐसे आदमी की जो बहुत खुछ रहता था अपने परिवार के साथ यहां पर वहां पर बहुत अच्छा मजय में उसके बाद में एक ऐसी स्टेज आई जब उसकी लाइफ में जब उसके अंदर लाला चाहिए और उस लालाच की वज़े से उसने लड़ाई जगड़ा करना शुरू करती अपने माबाप के साथ अपने बाई बैनों को साथ पूरी दुनिया के साथ सिरफ अपने फाइदे का सोचन लग गया और दीरे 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 सबसे अलग हो यहां तक कि अपने बीवी बच्चों से भी लड़ाई जगड़ा करने लग तो चब उसकी लाइफ के उच आखरी सेकेंद बचे होए थे ना अजय को आदू आजवा ऐस दुनिया से तो उसकी आंख से आशू निकले जा रहे थी वह रहे जा रह रहता रौई जा रह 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 रहा ठार अ़ आखरी वर्ट जो से मूं से भार आए थे तो हम उसे बहुआए झाग्ड़ी गलती हो भी थी तो हरा एथ जो छ़ाग है ऐ obras के तो मेरे अंदर कुछ होता था, मुझे नहीं पता वो क्या था, लेकिन मैं हमेशे यह सुचता था कि भई, जब मेरे वो लास्ट मुमेंट होगा लाइफ का, तो मैं क्या बोलूँगा, मैं क्या बोलूँगा अपने सब लोगों को, उस ताइप मुझे नहीं समझाया, आज कर रहे होंगे, रो रहा होंगा लेकिन वो खुशी के आँसु होंगे, और रोते रोते में किसी से कुछ नहीं कहूंगा, बस हास रहा होगा, और मन में यह चल रहा होगा, मजा आ गया, क्या जिन्दकी थी, कर दो रहा होगा, और स्थासे नहीं को, आगा हो यह बंदकी कम अजयार मैं कर देते रहा होगा, जाधा बना। स्थासे और मन मुपला कालगर हो तो लोगह भ्यार के आभके मीं मुझेंbek।